प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नयनों की ज्योति, अंधेरा मिटाती। प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नयनों की ज्योति, अंधेरा मिटाती। प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नयनों की ज्योति, अंधेरा मिटाती। वाणी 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 पवित्र है, शाश्वत है, जीवन का मन्ना है।
25 जुलाई शनिवार। पहला पाठ कुरिन्थियों के नाम संत पौलुस का दूसरा पत्र, अध्याय सात, पद संख्याएँ सात से पंद्रह तक। वह अमूल्य निधि हम मिट्टी के पात्रों में रखी रहती है, जिससे यह स्पष्ट हो जाए कि वह अलौकिक सामर्थ्य हमारा अपना नहीं बल्कि ईश्वर का है। हम कष्टों से घिरे रहते हैं, परंतु कभी हार नहीं मानते। हम परेशान हो जाते हैं, परंतु कभी निराश नहीं होते। हम पर अत्याचार किया जाता है, परंतु हम अपने को परित्यक्त नहीं पाते। हमको पछाड़ दिया जाता है, परंतु हम नष्ट नहीं हो जाते। हम हर समय अपने शरीर में यीशु के दुख भोग तथा मृत्यु का अनुभव करते हैं, जिससे यीशु का जीवन भी हमारे शरीर में प्रत्यक्ष हो जाए। हमें जीवित ही यीशु के कारण निरंतर मृत्यु का सामना करना पड़ता है, जिससे यीशु का जीवन भी हमारे नश्वर शरीर में प्रत्यक्ष हो जाए। इस प्रकार हम में मृत्यु क्रियाशील है और आप लोगों में जीवन।
धर्म ग्रंथ कहता है, मैंने विश्वास किया और इसलिए मैं बोला। हम विश्वास के मनोभाव से प्रेरित हैं। हम विश्वास करते हैं और इसलिए हम बोलते हैं। हम जानते हैं कि जिसने प्रभु यीशु को पुनर्जीवित किया, वही यीशु के साथ हमको भी पुनर्जीवित कर देगा और आप लोगों के साथ हमको भी अपने पास रख लेगा। सब कुछ आप लोगों के लिए हो रहा है, ताकि जिस प्रकार कृपा बहुतों में बढ़ती जाती है, उसी प्रकार ईश्वर की महिमा के लिए धन्यवाद की प्रार्थना करने वालों की संख्या भी बढ़ती जाए। यह प्रभु की वाणी है।
संत मत्ती के अनुसार पवित्र सुसमाचार अध्याय 20 वाक्य 20 से 28 तक। उस समय जबदी के पुत्रों की माता अपने पुत्रों के साथ ईसा के पास आई और उसने दंडवत कर उनसे एक निवेदन करना चाहा। ईसा ने उससे कहा, क्या चाहती हो? उसने उत्तर दिया, ये मेरे दो बेटे हैं, आप आज्ञा दीजिए कि आपके राज्य में एक आपके दाएँ बैठें और एक आपके बाएँ। ईसा ने उनसे कहा, तुम नहीं जानते कि क्या मांग रहे हो। जो प्याला मैं पीने वाला हूँ, क्या तुम उसे पी सकते हो? उन्होंने उत्तर दिया, हम पी सकते हैं। इस पर ईसा ने उनसे कहा, मेरा प्याला तो तुम पियोगे, किंतु तुम्हें अपने दाएँ या बाएँ बैठने का अधिकार मेरा नहीं है। वे स्थान उन लोगों के लिए हैं जिनके लिए मेरे पिता ने उन्हें तैयार किया है। जब दस प्रेरितों को यह मालूम हुआ तो वे दोनों भाइयों पर क्रुद्ध हो गए। ईसा ने अपने शिष्यों को अपने पास बुलाकर कहा, तुम जानते हो कि संसार के अधिपति अपनी प्रजा पर निरंकुश शासन करते हैं और सत्ताधारी लोगों पर अधिकार जताते हैं। तुम में ऐसी बातें नहीं होगी। जो तुम लोगों में बड़ा होना चाहता है वह तुम्हारा सेवक बने, और जो तुम में प्रधान होना चाहता है वह तुम्हारा दास बने। क्योंकि मानव पुत्र भी अपनी सेवा कराने नहीं, बल्कि सेवा करने तथा बहुतों के उद्धार के लिए अपने प्राण देने आया है। यह प्रभु का दिव्य सुसमाचार है। ख्रिस्त प्रभु की जय। मेरे प्रिय भाई और बहनों, आज हम संत याकूब का पर्व मनाते हैं। हम बाद में उन पर मनन करेंगे। आज के पहले पाठ में आपने सुना, कोरिन्थियों के पहले पत्र के अध्याय चार उसके वाक्य सात में संत पौलुस कहते हैं, यह अमूल्य निधि हम में मिट्टी के पात्रों में रखी रहती है, जिससे यह स्पष्ट हो जाए कि यह अलौकिक सामर्थ्य हमारा अपना नहीं बल्कि ईश्वर का है।
पौलुस कहते हैं कि ये अमूल्य निधि हमें मिट्टी के पात्रों में रखी गई है। ये अमूल्य निधि क्या है? ईश्वर का प्रेम, कृपा, अनुग्रह, हमारी बुलाहट, पवित्र आत्मा का अभिषेक। पौलुस हमें एक गहरी बात बता रहे हैं कि यह मिट्टी के पात्रों में रखी गई है। मिट्टी के पात्रों में, अर्थात इसका नष्ट आसानी से हो सकता है। मिट्टी का पात्र टूट गया, अमूल्य निधि गई। पौलुस कहते हैं ये सारी कृपाएँ जो हमें ईश्वर से मिलती हैं ये बहुत अनोखी, अनमोल, अतुल्य है। और ये भी है कि वह मिट्टी के पात्र में रखी गई है, इसीलिए इन सारी बातों को हमें महत्वपूर्ण समझना है और उसको सुरक्षित बनाए रखना है। बहुत ही मजेदार बात है। उसके तुरंत बाद संत पौलुस क्या कहते हैं अपने कष्टों के बारे में। हम कष्टों से घिरे रहते हैं परंतु कभी हार नहीं मानते। हम परेशान होते हैं परंतु कभी निराश नहीं होते। हम पर अत्याचार किया जाता है परंतु हम अपने को परित्यक्त नहीं मानते। हमको पछाड़ दिया जाता है। हम हर समय अपने शरीर में ईसा के दुखभोग तथा मृत्यु का अनुभव करते हैं। यानी पौलुस अपने जीवन में जो दुख है, कष्ट हैं, उसके बारे में वर्णन करते हैं। इतना होने पर भी पौलुस ये बताना चाहते हैं कि हमने उस निधि को बर्बाद होने नहीं दिया है, बह जाने नहीं दिया है, उस मिट्टी के बर्तन को टूटने नहीं दिया है। हमारे शरीर पर अत्याचार किया जाता है लेकिन उस आध्यात्मिक पात्र को हमने टूटने नहीं दिया है। एक विश्वासी को सदा याद रखना चाहिए, ईश्वर के द्वारा प्रदत्त वरदान सुरक्षित रखना हमारी जिम्मेदारी है। वो कभी भी बह सकती है। अब जरा उदाहरण लीजिए, मत्ती के सुसमाचार के अध्याय 18 में आप पढ़ेंगे उस निर्दयी सेवक के बारे में जिसको लाखों रुपए का कर्ज माफ किया गया, लेकिन वह 100 रुपए के अपने कर्जदार को क्षमा नहीं कर पाया, इसलिए जो माफी उसे मिली वह कुछ ही क्षणों में चली गई। सोचने की बात है। प्रभु यीशु ने मत्ती के सुसमाचार के अध्याय 5 उसके वाक्य 29 में कहा है, यदि तुम्हारी दाहिनी आँख तुम्हारे लिए पाप का कारण बने, उखाड़ कर फेंको, दाहिना हाथ काट कर फेंको।
प्रभु क्या कहना चाहते हैं? प्रभु ये बताना चाहते हैं कि अगर ईश्वर द्वारा प्रदत्त अनुग्रह, कृपा और अभिषेक को बनाए रखने में हमारी आंखें, हमारे हाथ साथ नहीं देते हैं, उल्टे उनके द्वारा, उनके गलत इस्तेमाल के द्वारा अनुग्रह और कृपा और अभिषेक चला जाता है, तो हाथ और आंख को उखाड़ कर फेंको, काट कर फेंको। मेरे प्रिय भाई और बहनों, एक विश्वासी अंधाधुंध जीवन नहीं जी सकता है। कई लोग अंधाधुंध जीवन जीते हैं, जहां मन करे वहां जाए, जो मन करे वो बोले, जो मन करे वो खाए, जिनसे मन करे मित्रता बनाए, जो चाहे वो करे। नहीं, हमें हमेशा याद रखना है कि प्रभु के द्वारा दी गई ये कृपा मिट्टी के बर्तन में रखी गई है। अगर कोई भी कीमती चीज आप मिट्टी के बर्तन में रखें, उसे ले जा रहे हैं तो कैसे जाएंगे? बच बच के, बचा बचा के, संभल कर, संभाल कर। हर विश्वासी को संभल कर और संभाल कर जीवन जीना चाहिए, बच बचा के जीवन जीना चाहिए। अंधाधुंध जीवन नहीं जी सकते हैं। एक बार कृपा गई तो वापस पाना बहुत कठिन है। एक बार अभिषेक गया, वापस पाना बहुत कठिन है। एक बार वरदान गया, वापस पाना बहुत कठिन है। अभी मुझे याद है, हमारे क्रिस भक्त कई वर्षों के बाद वो नारी गर्भवती हो गई, कई वर्षों के बाद, बड़ी प्रार्थना करते करते, और गर्भ में बच्चा पल रहा था। डॉक्टर ने कहा कि सफर नहीं करना है, गाड़ियों पर नहीं बैठना है, लेकिन सोचा नहीं प्रभु बचाएगा। छठे महीना था, गाड़ी पर चली, बच्चा गिर गया। प्रभु की कृपाएं बहुत अनमोल हैं। बचा बचा कर, बच बच कर हमें जीना है। मैंने आपसे कहा कि आज हम संत याकूब का त्योहार मनाते हैं। संत याकूब के बारे में हमें सुसमाचारों में काफी कुछ पढ़ने को मिलता है। संत याकूब और योहन दो भाई थे। योहन छोटा भाई था और उनके पिता का नाम था जबदी, और वे पेशे से मछुए थे। सुसमाचार में हम पढ़ते हैं, एक बार याकूब योहन अपने पिता के साथ समुद्र के तट पे जाल मरम्मत कर रहे थे और प्रभु यीशु वहां से आते हैं। प्रभु यीशु ने याकूब और योहन को बुलाया और कहा, मेरे पीछे चले आओ। और याकूब ने अपने पिता को और जाल को छोड़कर यीशु का पीछा हो लिया। बहुत सुंदर उदाहरण है, विशेष करके हम में से जो चुने हुए हैं। याकूब और योहन ने अपने पिता को और जाल को उस समुद्र के तट पर छोड़कर यीशु का अनुसरण किया।
याकूब प्रभु यीशु के मुख्य शिष्यों में से एक थे। आप जानते हैं सुसमाचार सुनाते समय हजारों की संख्या में लोग प्रभु यीशु के चारों ओर इकट्ठे होते थे। उनमें से बेहतर लोगों को प्रभु ने चुना दो दो करके गांव में भेजने के लिए। उनमें से बारहों को प्रभु ने चुना और प्रेरित नाम रखा। उन बारहों में याकूब का भी नाम है। उन बारहों में से प्रभु ने तीन जन को चुना उनके साथ बराबर रहने के लिए, और वे थे पेतरुस, याकूब और यूहन्ना। विशेष करके प्रभु यीशु के ऐन मौकों पर, महत्वपूर्ण मौकों पर प्रभु यीशु उनको अपने साथ रखते थे। सुसमाचार में हम पढ़ते हैं जब प्रभु यीशु पहाड़ पर प्रार्थना कर रहे थे, प्रार्थना के दौरान उन्होंने अपने इन तीनों शिष्यों को अपने करीब रखा और इन्होंने अपनी आंखों से प्रभु की महिमा को देखा। उसी प्रकार जैरूस के घर पे उनकी बेटी को जो मरी पड़ी थी जिलाने वाले थे प्रभु यीशु, पेतरुस, याकूब और यूहन्ना को अपने साथ कमरे में ले गए। उसी तरह गेत्सेमनी बाग में जब प्रभु यीशु प्राण पीड़ा में थे, उस समय अपने शिष्यों से इन तीनों को अलग किया और अपने करीब रखा प्रार्थना के दौरान। तो याकूब प्रभु यीशु के शिष्यों में एक बहुत महत्वपूर्ण स्थान रखते थे। आज के सुसमाचार में आपने सुना कि याकूब और यूहन्ना अपनी मां को यीशु के पास लेके आते हैं सिफारिश करने के लिए कि यीशु के राज्य में उनको दाएं बाएं बैठाया जाए। वास्तव में प्रभु यीशु ने उनसे कहा, आप नहीं जानती कि आप क्या मांग रही हैं। देखिए, आज हम ईश्वर के राज के बारे में कहते हैं तो हमारी सोच और समझ कुछ है, लेकिन शिष्यों की सोच वैसी नहीं थी। यहूदी एक मसीहा के इंतजार में थे। कैसा मसीहा? एक राजनीतिक मसीहा, यानी जो यहूदियों को रोमी सम्राट के गुलामी या परतंत्रता से छुड़ाएगा और उनको अपने देश में स्वतंत्र जीवन जीने के लिए मदद करेगा। प्रभु यीशु के जमाने में पूरे यहूदी लोग इसराइल, फलस्तीन रोमा सम्राट के अधीन थी। और आप जानते हैं जिस तरह हम लोग अंग्रेजों के अधीन थे, यहूदी लोग परतंत्र थे। परतंत्र क्या होता है आप जानते ही हैं, अत्याचार, अन्याय, शोषण। और यहूदी लोग एक मसीहा के लिए प्रार्थना करते थे कि ईश्वर हमें एक मसीहा दे जो हमें इस नारकी अवस्था से हमें छुड़ाए। तो जब लोग सोचते थे मसीहा के बारे में, उनका, उनकी सोच आध्यात्मिक नहीं थी, यही सोच थी। वे सोचते थे कि एक ऐसा मसीहा जो हमें रोमी सम्राट की गुलामी से छुड़ाएगा और हमारे देश में ईश्वर की जनता के रूप में ईश्वर के वचनों के अनुसार, परंपरा के अनुसार, अपने धर्म के अनुसार जीवन जी सकें और स्वतंत्र जीवन जी सकें। प्रभु यीशु में उन्होंने ये मसीहा देखा। उन्होंने देखा कि प्रभु यीशु में बहुत सामर्थ्य है, शक्ति है और ये मसीहा बन सकता है।
और शिष्यों के मन में भी ये विचार था। यही कारण था कि शिष्यों ने अपनी मां को बुला लाया ताकि वो सिफारिश करें। आज के सुसमाचार में आपने सुना, जब अन्य शिष्यों को इसका पता चला तो खलबली मच गई, झगड़ा हो गया। क्या कारण है? उनके अंदर भी यही विश्वास था, उनकी भी यही सोच थी, इसीलिए उनके मन में भी ये महत्वाकांक्षा थी कि हम भी कुछ बनेंगे। सारी बातें बदल जाती हैं यीशु के पुनरुत्थान के बाद, पेंतेकोस्त के बाद सारी बातें बदल जाती हैं। प्रेरित चरित्र के अध्याय 12 में हम पढ़ते हैं कि राजा हेरोद अग्रिपा ने याकूब को मार डाला, उनका कत्ल किया, उनके सिर को काट दिया। यह वही याकूब है जिनके अंदर महत्वाकांक्षा थी, एम्बिशन था। पुनर्जीवित यीशु का अनुभव, पेंतेकोस्त का अनुभव सब कुछ बदल देता है। एक ही महत्वाकांक्षा आज है, यीशु के लिए जीना, यीशु के लिए मरना। मेरे प्रिय भाई और बहनों, हम सभी के अंदर भी अलग-अलग महत्वाकांक्षाएं हैं और अधिकतर महत्वाकांक्षाएं, अधिकतर एम्बिशंस दुनिया से जुड़े एम्बिशंस हैं। जब पुनर्जीवित यीशु का अनुभव होगा, पवित्र आत्मा के स्पर्श का अनुभव होगा, हमारे एम्बिशंस बदल जाएँगे, हमारी महत्वाकांक्षाएं बदल जाएँगी, हमारी महत्वाकांक्षाएं संसार की नहीं रहेंगी। आइए हम प्रार्थना करें कि प्रभु हमें एक शालीन जीवन जीने की कृपा दीजिए, तेरी कृपा के योग्य जीवन जीने की कृपा दीजिए। संत याकूब की तरह अपने आप को पूरी तरह से समर्पित करके उनके लिए जीने और मरने की कृपा दीजिए। आंखें बंद कीजिए। दयालु प्रभु यीशु, आज के सुंदर दिन के लिए धन्यवाद देते हैं। एक एक भाई बहन जो इन वचनों को सुन रहे हैं उनके लिए धन्यवाद देते हैं। प्रार्थना करते हैं प्रभु, एक एक को अपने जीवन का महत्व समझा दें, तेरी कृपाओं का महत्व समझा दें, ये समझने की कृपा दें कि जो कृपा तूने हमें दी है वो मिट्टी के बर्तनों में रखी हुई है। सुरक्षित रखना, शालीन जीवन जीना, तेरी इच्छा के अनुसार जीवन जीना हमारी जिम्मेदारी है, ये समझने की कृपा दीजिए। याकूब की तरह यहाँ तक कि शहादत के समय में भी जो कृपा उसको मिली थी उसने गंवाया नहीं। पौलुस की तरह दुखों और पीड़ाओं के बावजूद उस कृपा को बर्बाद नहीं होने दिया। हमें भी जीवन की कठिनाइयों के बावजूद तेरी दिव्य कृपा को बनाए रखने की कृपा दीजिए।
प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नयनों की ज्योति, अंधेरा मिटाती। वाणी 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 पवित्र है, शाश्वत है, जीवन का मन्ना है।